नमस्कार दोस्तों, मैं शिल्पी आप सबका स्वागत करती हूँ आज के अपने इस लेक्चर में। बहुत इंतज़ार करना पड़ा है ना आपको इस लेक्चर के लिए, तो उसके लिए मैं पहले माफ़ी चाहती हूँ। और कुछ तबीयत खराब होने की वजह से ये लेक्चर आपको थोड़ा सा एक दिन डिले मिल रहा है, बट कोई नहीं, अगर अभी तक आपने रिवीजन नहीं किया है तो रिवीजन कर लिया होगा, होप सो आपने। तो जब भी कभी ऐसी सिचुएशन होती है तो रिवीजन थोड़ा कर लिया करिए पीडीएफ के द्वारा, या जब भी अगर कुछ पूछना हुआ करे तो टेलीग्राम पे पूछ लिया करिए, ताकि कनेक्शन बना रहेगा, कहीं पर ब्रेक नहीं होगा और तैयारी भी निरंतर रहेगी। तो जो बच्चे अभी रिसेंट में 2023 में एग्जाम दे रहे हैं वो इसका रिवीजन करना शुरू कर दें, और जो बच्चे आगामी परीक्षा के लिए तैयारी कर रहे हैं या आगे फ्यूचर में देने वाले हैं तो उनको जो है इसके साथ साथ पढ़ते रहिए, नोट्स बनाते रहिए। जल्द ही हम अपने इस टॉपिक को, इस Art and Culture की सीरीज़ को कंप्लीट कर देंगे और इसके साथ साथ फिर आप मेंस की आंसर राइटिंग भी आपको इसकी मैं करवाऊंगी। बात करें आज के लेक्चर की, तो आज मैं यहाँ पर murtikla का पार्ट वन यानी कि दो पार्ट आएंगे, तो आज हम पार्ट वन पढ़ रहे हैं, फिर आपके लिए पार्ट टू लेकर आऊंगी। मैंने यहाँ पर ही मेंशन कर दिया ताकि कंफ्यूजन ना हो, कुछ बच्चों को कंफ्यूजन हो जाता है कि एक ही है, अधूरा है, पूरा नहीं है, तो ये अभी हाफ है। फिर नेक्स्ट डे आपको जब भी इसका लेक्चर आएगा यानी कि मंडे को फिर आपको मिलेगा, तो उसको जो है आपको वैसे मिल जाएगा। ठीक है, आइए शुरू करते हैं, आगे बढ़ते हैं हम इसमें। देखिए सबसे पहले इसमें क्या कह रहा है, पहले हमें ये समझने का प्रयास करना है। देखिए इसमें क्या है कि हमारा बैच फाइव जो है स्टार्ट होने वाला है, ग्यारह मई से ये शुरू हो रहा है। तो पिछले जो बैचेस हैं वो फुल हो चुके हैं। अगर आपको एडमिशन लेना है तो ग्यारह मई से पहले पहले या फिर ये शुरू हो रहा है, मतलब ग्यारह मई से आप इसमें एडमिशन ले सकते हैं। आपको पता होगा कि शाम को छः बजे हमारी लाइव क्लासेस होंगी ये। अगर आपको इसमें एडमिशन लेना है और तीस हज़ार पाँच सौ रुपये की फीस से बचना है तो आप मेरा कोड एस बी लाइव इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसके बाद आपको फीस मात्र अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे की हो जाएगी। ठीक है, चलिए देखते हैं इसमें और क्या-क्या चीज़ें हैं। देखिए आप आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। इसमें क्या है कि यहाँ पर इंस्टाग्राम और फेसबुक पे, फेसबुक की ये आईडीज़ हैं, आप मुझे वहाँ फॉलो कर सकते हैं। और अगर आपको यहाँ पर मेरा वो चाहिए है, मतलब पीडीएफ अगर आपको चाहिए है, तो इसमें ये Shilpi Verma ट्वेंटी टू मेरा टेलीग्राम चैनल है, इस पर आपको सारे पीडीएफ्स मिलेंगे। तो जिन बच्चों को नहीं पता है वो मुझे यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं। देखिए murtikla क्या होता है, सबसे पहले आज हो सकता है मेरी एनर्जी थोड़ी डाउन लग रही हो because of थोड़ा आ, गले में दर्द है, इस वजह से मैं बहुत तेज़ शायद नहीं बोल पा रही हूँ, इस वजह से थोड़ा सा वॉल्यूम अप कर लीजिएगा मोबाइल का या लैपटॉप का। तो murtikla का शब्द जो है वो केल शब्द से लिया गया है। ठीक है, किससे लिया गया? केल शब्द, जिसका मतलब होता है काटना या फिर फाड़ना। ठीक है, मतलब किसी चीज को तोड़ के तराशना भी हो सकता है murtikla। हमने देखा कैसे कैसे मंदिरों में भव्यता के साथ मूर्तियों का निर्माण किया गया, उनका अलंकरण किया गया, चाहे वो स्तूप रहे हों, चाहे वो विहार रहे हों, या फिर मंदिर रहे हों, या फिर हम आगे देखेंगे कि दिल्ली सल्तनत में जब हम बढ़ेंगे तो आगे की स्थिति को हम समझेंगे वहां पर। तो भारत में इस कला का विकास कब से? सिंधु घाटी सभ्यता से देखने को मिलता है। ठीक है, तो वर्तमान समय में जो कि जारी है, तो ऑब्वियस सी बात है, हमने देखा हड़प्पा सभ्यता में कैसे हमें कांस्य की मूर्ति मिली है, या फिर हमें देखते हैं किस किस प्रकार से मूर्तियां हमें देखने को मिली है, कि क्या बैलगाड़ी मिली है, क्या क्या चीजें मिली, उनको हम देखेंगे तो वही परंपरा आज भी बनी हुई है, बस समय के साथ साथ उसको बनाने की प्रक्रिया बदल गई है। क्योंकि बट ऑब्वियसली बात है, टेक्नोलॉजी जैसे जैसे बढ़ेगी तो उसको बनाने की प्रक्रिया को और आसान किया जाएगा और उसको सुडौल बनाया जाएगा। और मूर्ति कला की जो लघु रचना होती है जिसे हस्त निर्मित या उपकरणों द्वारा बनाई जाती है, हड़प्पा मोहनजोदड़ो से प्राप्त त्रिआयामी त्रिविमीय रूप से निर्मित की गई है। इसको हम आगे देखेंगे। अभी मूर्तियों के सौंदर्यीकरण पर अधिक बल दिया गया है, जो कि कल्पनाशीलता और रचनात्मकता को दर्शाती है। मतलब जो उस समय की परिस्थितियां चल रही हैं, जो आर्थिक परिस्थितियां हैं, सामाजिक परिस्थितियां हैं, उनको खिलौनों के माध्यम से या मूर्तियों के माध्यम से इस तरह से प्रकट किया गया, इस तरह से सौंदर्यता के साथ प्रकट किया गया है कि मतलब ऐसा लगता है कि ये चीज है वहां पर, मतलब उसका विद्यमान होना वो मूर्ति के द्वारा उसको दर्शाया जा रहा है, तो अपने आप में उसकी भव्यता को बहुत बड़ा कर देता है, उसको और खूबसूरत बना देता है। तो उनकी रचनात्मकता आपको वाकई उस समय की परिस्थितियों के अनुसार आपको वहाँ की चीजें, वहाँ की मूर्तियों में वो रिफ्लेक्शन दिखाई देगा जब हम पिक्चर्स को देखेंगे। ठीक है, तो अब देखिए इसमें आगे क्या कह रहे हैं। सिंधुकालीन मूर्ति कला, जो उस समय पे मूर्ति कलाएं बनाई गई थी, मूर्ति कला वो किस प्रकार से थे, किस प्रकार से सांचे में डाला जाता था, उन चीजों को समझिए। तो उस समय पे मिट्टी और प्रस्तर और धातु की निर्मित होती थी। जैसे हमने देखा था नर्तकी की मूर्ति हमें मिली, अभी हमने देखेंगे आगे ये। ठीक है, मिट्टी की मूर्तियां जो बनाई जाती थी, तो फिर जैसे जैसे समय बीता, भाई आग के बारे में पता चला, तो धीरे धीरे जब मिट्टी की मूर्तियों को जो है टेराकोटा कहा जाता था। इसमें क्या होता था कि आग की पकी हुई मिट्टी से मूर्तियों को और अच्छे से सांचे में ढाल के बनाया जाने लगा। तो समय के साथ साथ उसमें भी विकास दिखाई दिया है। पिचिंग विधि का प्रयोग करके इन मूर्तियों को हाथ से निर्मित किया जाता था। तो कुछ मूर्तियां जो है जो हस्त निर्मित भी हुआ करती थी, उनको किसी सांचे में नहीं बल्कि हाथ से ही उनको पूरी शेप दी जाती थी। इसके बाद अपेक्षाकृत इन मूर्तियों को अधिक परिष्कृत नहीं किया गया था, जिस कारण आकार में सुडौल नहीं दिखाई देते। ऑब्वियसली बात है, देखिए अभी हम अगर कोई चीज़ बना रहे हैं प्रेजेंट टाइम में, और हम प्रेजेंट टाइम में जो चीज़ बना रहे हैं और हम पास्ट की अगर किसी चीज़ को देखें तो हमें वो डिफरेंस नजर आता है, उसकी मतलब बनावट में डिफरेंस नजर आता है, उसकी क्वालिटी में डिफरेंस नजर आता है। क्यों? क्योंकि उस समय की चीज़ों के द्वारा ही इसको बनाया गया, निर्मित किया गया है। आज जितनी सुविधाएं हैं, जितनी चीज़ें उसके हिसाब से बनाया गया है, तो उस तरह में कहते हैं कि जो भी हमें इस तरह की मूर्तियां मिली वो इतनी सुडौल और कुशलता का उसमें अभाव दिखाई देता है। जैसे अब ये वाली मूर्ति जैसे मिली है, एक गुड़िया की है, या कह सकते हैं जैसे ये पानी मटका लिए हुए अपने बच्चे के साथ है, हम इसी तरह से तो आ, समझाने का प्रयास करेंगे ना। तो उस समय इतनी मतलब बारीकी से इस पर ज़्यादा काम नहीं किया गया है, लेकिन अब ये हमें अभी लग रहा है क्योंकि हमने इससे खूबसूरत और इससे अच्छी चीज़ें देखी हुई हैं, अदरवाइज तो ये अपने आप में एक मिसाल थी उस समय के लिए, है कि नहीं। तो समय के साथ साथ विकास निश्चित होता है उसमें।
गुजरात और कालीबंगा से आ, मिट्टी की मूर्तियों के अधिकांश साक्ष्य मिले हैं, तो ये आपसे पीटी में पूछ लिया जा सकता है। तो मिट्टी के कुछ साक्ष्यों में इस तरह के आपको मूर्तियां मिली हैं। मातृदेवी, पहियों वाला खिलौना, ठीक है, पशु और पंछी और सीटियां इस काल के अंतर्गत सम्मिलित की गए। तो मातृदेवी की जो ये मूर्ति मिली है, इसके पीछे कहानी ये कही जाती है कि हो सकता है उस समय मात्रात्मक मा, मात्रात्मक जो है सत्ता हो, ठीक है, पित्रात्मक नहीं मात्रात्मक सत्ता हो, तो उस तरह से इनडायरेक्टली इसको इंडिकेट करने की कोशिश की गई है। मातृदेवी इसका मतलब पूजा पाठ इन सब में थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं शायद वो बिलीव करते थे। अब बैलगाड़ी ये वो यानी कि इन पशुओं से, इन जानवरों से भी वो परिचित थे पूरी तरह से, यानी कि व्यापार की स्थितियां थी उस समय। तो इस तरह से इनडायरेक्टली उसको उसके साथ आपको कनेक्ट करके समझना होगा कि इस तरह के खिलौने क्या हैं। आजकल के जो खिलौने हम लोग खेलते हैं कि कहीं ना कहीं उनका हमारे समाज से सीधा संबंध होता है ना, उसी प्रकार से उस समय के समाज के संबंधों को इस तरह से दर्शाया गया है। मिट्टी की मूर्तियों को कुछ दाढ़ी वाले मूछ वाले पुरुष को दर्शाया गया है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ना जैसे दाढ़ी वाले पुरुष की पत्थर से बनी एक मूर्ति है, इसमें कहा जाता है कि ये प्रस्तर की मूर्ति है और इसमें इनके कहते हैं, इसको मानते हैं कि एक साधु की मूर्ति की तरह इसको दर्शाया गया। कहते हैं इसमें इन्होंने जिस तरह से शॉल ले रखी है वो और इनकी आधी खुली आंखें हैं, इस तरह की दाढ़ी है, इनको थोड़ा साधु के रूप में दर्शाया गया। ऐसा क्यों कहा गया, क्यों हमने एजम्पशंस लगाया कि इनको साधु के रूप में कहा गया है, क्यों? क्योंकि आज के समय में साधुओं का जो गेटअप है, जो अटायर है, तो उसके आधार पर अब हम पुरानी चीजों को जिसमें हम पढ़ नहीं पा रहे हैं, समझ नहीं पा रहे हैं, उनके सिर्फ चित्र मिल रहे हैं, मूर्ति मिल रही है, तो हम अपने आज के समाज से संबंधित करके, उस आज के समाज के साथ कनेक्ट करके, फॉर एग्जाम्पल जैसे ये पेन मिला उस वक्त का मुझे, फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, अब उस समय में हमें नहीं पता कि इसके पीछे बनाने का कारण क्या था, लेकिन आज के समय में हमारा ये पेन यहाँ पर ऐसे इस्तेमाल होता है, तो हमने सोचा ये पेन इसीलिए बनाया गया और कुछ इस तरह की स्थिति वहां रही होगी, क्योंकि हम आज के समाज के साथ ही उसे कनेक्ट करेंगे। हम कैसे समझेंगे उसका क्या प्रयोग है, जो हम आज प्रयोग कर रहे हैं उस चीज का, उसी से संबंधित हम समझेंगे इसीलिए बनाया गया होगा। तो ये चीज यहाँ पर इस तरह से दर्शाई गई है। सिंधु घाटी सभ्यता में देखिए दाढ़ी वाले पुजारी की अर्ध प्रतिमा मिली है, ठीक है, ये टेरीफॉयल जो पैटर्न है शॉल में, इसको आधा दिखाया गया, इससे उनको साधु होने का भी एक विशेषता दर्शाई गई है। तो ये सारी चीजें हैं, लाइए इसको इरेज कर देती हूँ थोड़ा, ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया है। तो आइए इसके बाद वो क्या कह रहे हैं अब यहाँ पर कह रहे हैं कि इसके बाजू बंद है, इस मूर्ति की आंखें लंबी और आधी बंद है, तो बाजू बंद भी यहाँ पर उनके यहाँ पर शोल्डर में आ, ये आर्म में देखेंगे आप बना हुआ है, ठीक है। प्रस्तर की दो प्रमुख मूर्तियों में से एक धड़ की प्रतिमा जो कि ये है, लाल बलुआ पत्थर से निर्मित है, दूसरी दाढ़ीयुक्त आवक्ष प्रतिमा है जो सेल खड़ी से निर्मित है, उसकी पिक्चर मुझे मिली नहीं है हालांकि। तो इस तरह से आपको ये फैक्ट्स याद रखने हैं कि कहाँ से कौन सी प्रतिमा मिली है, किस जगह से मिली है, उसका क्या इंपॉर्टेंस है, उसके पीछे की कहानी क्या है, क्योंकि पीटी में ऐसे ही प्रश्न बनते हैं और मेंस में जब पूछा जाए तो आपको ये सब लिखना होगा, ठीक है। जब मेंस के आंसर राइटिंग कराएंगे तब देखेंगे उसमें। प्रस्तर से बनी पशु की मूर्तियां भी मिली हैं, जबकि सेल खड़ी से निर्मित एक मूर्ति पारदर्शी वस्त्र भी पहने हुए है। जब हम गांधार उसमें शैली में आगे, आगे जाके देखेंगे गांधार मूर्ति कला में, तो इस तरह के साक्ष्य आपको देखने को मिलेंगे। चूने पत्थर से निर्मित मूर्तियां भी मिली जिससे शरीर और सींग।
भेड़ का और सूंड जो हाथी का मिला है, तो चूने पत्थर से भी उस वक्त मूर्तियां निर्मित की जाती थी। और कह रहे हैं कि इस तरह की मूर्तियों में क्या क्या चीजें मिली हैं, तो सूंड मिली है हाथी की, सींग मिला है भेड़ का, तो इसका मतलब है ये इन सब जानवरों से परिचित थे कहीं ना कहीं, ठीक है। इनके साथ उनका आम मतलब व्यवहार था उनके प्रति, तभी तो उन्होंने कुछ तो खास रहा होगा उनके साथ कनेक्शन, तभी तो उन्होंने उसको बनाना या अपने खिलौने के द्वारा उसको बनाने के दर्शाने का प्रयास किया है। कुछ प्रस्तर मूर्तियों के कंधों तथा गर्दन में छेद मिले हैं, जिससे पता चलता है कि इनके हाथ जो है सर से अलग से जोड़े गए हैं। जैसे यहाँ पर आप देखेंगे इनके जो हाथ है वो सर से अलग से जोड़े गए हैं, एक साथ इसको नहीं बनाया गया है, क्योंकि उस वक्त की परिस्थितियां कैसी थी, किस तरह का सामान था उनके पास, किस तरह का मटेरियल था, उस तरह से उन्होंने नई नई टेक्निक को समझने का जो है बनाने का प्रयास किया। मतलब अपने समय की परिस्थितियों के अनुसार जो उन्होंने बनाया है वो वाकई तारीफ काबिल है। अगर हम आज के इतिहास में उसका तवज्जो समझें, धातु मूर्तियों में जैसे कांस्य की मूर्ति, जब मैंने नृत्य आपको पढ़ाया था तो इसका मैंने बताया था कि कैसे प्राचीन समय में हमें अगर सिंधु घाटी सभ्यता में देखेंगे तो प्राचीन कांस्य की मूर्ति मिली, कांसे की। सोचिए उस वक्त में कांसे की मूर्ति को किस तरह से बनाया गया होगा। वो लॉस्ट वैक्स जो थ्योरी है उसको भी अभी हम समझेंगे किस तरह से इनको बनाया जाता था। तो सिंधु सभ्यता के अलग अलग स्थलों से धातु की मूर्तियों के साक्ष्य मिले हैं। हड़प्पा के लोग कांसे की ढलाई बड़े पैमाने पर करते थे। तो कहाँ पर बड़े पैमाने पर कांसे की ढलाई होती थी, कांसे का इस्तेमाल कहाँ होता था, हड़प्पा सभ्यता में। तो ये याद रखना है हड़प्पा के लोग, ठीक है। कांस्य की मूर्ति को लुप्त मोम टेक्निक का उपयोग करके इसको कैसे बनाया जाता था वो मैं आपको समझाने का प्रयास करती हूँ। इसको बोलते हैं लॉस्ट वैक्स टेक्निक। यहाँ पर जो लिखा है उसे देखते रहिएगा। देखिए इस टेक्निक में क्या होता है कि पहले मोम से ना एक आकृति, जैसे कि आ, मैं वहीं ले चलती हूँ वापस आपको, जैसे ये आकृति बनाई गई तो पहले ना इसको मोम से बनाया गया है, ठीक है, इसको कैंडल मोम से बनाया गया है। फिर क्या करते हैं, उस मोम पे पतली पतली लेप जो है ना मिट्टी की लगा देते हैं। अब मिट्टी की लेप लगा दी, मिट्टी सूख गई, ठीक है। अब जब मिट्टी की ये लेप लगाते हैं ना तो उसमें हल्के हल्के से छेद कर देते हैं, क्यों? फिर इसको पका देते हैं उस पे, गैस पे, मतलब चूल्हे पे या जिस पे भी आंच देने के लिए, ताकि वो मोम जो है वो ऑटोमेटिक ऑटोमेटिकली पिघल जाए और वो छेद के थ्रू, छिद्र के थ्रू धीरे धीरे रिस जाए। जब वो मिट्टी का स्वरूप ले लेगा मूर्ति, फिर क्या करेंगे, उन छेदों के थ्रू वहां पर उन धातु को उसमें पिघला के डालते थे, ताकि अब मिट्टी का जो स्वरूप है वो शेप वो धातु ले ले। तो कांस्य की मूर्ति को भी कुछ इस प्रकार से ही बनाया गया होगा, ऐसा हमने माना है, ठीक है। तो ये जो आपका लॉस्ट वैक्स टेक्निक है, पीटी में भी बहुत बार पूछा गया है, मेंस में अगर आप प्रॉपर तरीके से लिखेंगे तो अच्छा रहेगा। उत्खनन से कांस्य मूर्तियों को अधिकांश संख्या में जो है प्राप्त किया गया है। मोहनजोदड़ो से नर्तकी की मूर्ति जिसे कांस्य धातु से निर्मित किया गया है, तो मोहनजोदड़ो से आपको मिला है। ये कहाँ से मिले हैं, किसके साक्ष्य, विशेषता आपको वो याद रखना है। कांस्य से निर्मित मूर्तियों में मानव के साथ साथ पशु आकृतियां भी प्राप्त हुई, जैसे कालीबंगा से कांसे का बैल, मोहनजोदड़ो से कांसे का वृषभ। इसके अतिरिक्त चन्हूदड़ो से बैलगाड़ी और इक्का गाड़ी और दैमाबाद के कांसे के रथ के साक्ष्य मिले हैं। तो ये सब साक्ष्य कहाँ से किसके मिले हैं, सोचिए इसी लाइन में से ना आपको कम से कम दो से तीन प्रश्न निकल आएंगे, ठीक है।
आपको ये समझना होगा। तीन प्रश्न इससे निकल आए कि बताइए बैलगाड़ी के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं या इक्का गाड़ी के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं, दैमाबाद से कांसे के साथ साक्ष्य मिले रथ के। तो ये सब हमें याद रखना होगा क्योंकि एक वन लाइनर फैक्ट्स में हमें यही थोड़ी दिक्कत होती है पेपर में कि हम भूल जाते हैं, कंफ्यूजन हो जाता है। अब मौर्य काल की ओर अगर हम बढ़े, अब सिंधु घाटी सभ्यता से अब मौर्यों की ओर बढ़े, तो उस समय पे क्या था कि स्थानीय राज्यपालों के द्वारा एक लोक कला को संरक्षित किया गया। उन्होंने अपने तरीके से, भाई उस वक्त तक तो परिस्थितियां बदल चुकी थी ना, उस वक्त तो बहुत भव्यता के साथ जो है आर्किटेक्चर का भी निर्माण किया जा रहा था, तो समझना होगा कि उस वक्त उन्होंने कैसे चीजों को बनाया। तो मिट्टी और पत्थर की मूर्तियां इन्होंने बनाना शुरू किया और धातु की मूर्तियों का अवशेष नहीं मिले हैं। तो ऐसा माना जाता है अगर भाई होता, जैसे उन्होंने बैलगाड़ी बनाया सिंधु घाटी सभ्यता में, कांसे की मूर्ति बनाया, तो मिला ना, क्योंकि वो थे वहां पर, उनके साक्ष्य तो अवशेषित वहीं रहे थे ना। लेकिन मौर्य काल में वो उस तरह के अवशेष नहीं मिले हैं, तो हमने अज्यूम लगाया कि वो उन्होंने किया ही नहीं होगा उस वक्त उनका निर्माण। इसके बाद मौर्यकालीन मूर्तिकला पर यूनान और ईरान का भी प्रभाव दिखाई देता है। ऐसा क्यों बोला? जब आगे आप इन चीजों को पढ़ेंगे, गांधार अमरावती जो है शैली उनको पढ़ेंगे मूर्ति कला को, तो ग्रीक और यूनानू यूनान जो है उनका पूरा प्रभाव दिखाई दिया है। उनके जो देवता थे उनको उस तरह से हमारे बुद्ध के ऊपर दर्शाया गया है, तो उनका प्रभाव हमारी संस्कृति पे पड़ा है। ठीक है, यक्ष और यक्षिणी की प्रसिद्ध मूर्तियां मौर्य काल से संबंधित हैं, जो हिंदू, बौद्ध और जैन तीनों धर्मों में पूजनीय हैं। ये मूर्तियां पटना, मथुरा और विदिशा के कई स्थानों से प्राप्त हुई हैं। तो याद रखना है, मौर्य काल की मूर्तिकला में तीनों धर्मों से संबंधित आपको मूर्तियां देखने को मिलती हैं। तो ये धर्मों का जो खेल है ना, यहाँ पर ये ध्यान रखना है, क्योंकि सीधे सीधे पूछ लेता है UPSC कि भाई वो तो hindu dharm या फिर मान लीजिए वो तो बौद्ध धर्म से संबंधित, क्योंकि विष्णु की बौद्ध की फोटो मिली है, तो ये कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए इस तरह के सेंटेंसेस बनाए जाते हैं, तो आपको वहां पर अवेयर रहना है थोड़ा। ठीक है, इस तरह की मूर्तियों का वहां पर निर्माण किया जाता था। इसके बाद मौर्योत्तर कालीन उसके बाद की बात की करें तो पतन के बाद क्या अलग अलग भागों में अलग अलग डायनेस्टीज के द्वारा उदय हुआ। उन्होंने अपने शासनकाल के अनुसार, अपनी इच्छा अनुसार, अपनी परिस्थिति अनुसार, अपनी जो है आर्थिक परिस्थितियों के अनुसार मूर्ति कला का निर्माण कराना शुरू किया। जैसे आप देखेंगे गांधार, मथुरा, अमरावती कला का महत्वपूर्ण रूप से उभरे हैं, जिसमें आज हम सबसे पहले गांधार जो है मूर्ति कला को पढ़ेंगे। और तीनों मूर्ति कला बहुत इंपॉर्टेंट है, मेंस के लिहाज से भी बहुत इंपॉर्टेंट, ना केवल पीटी के लिहाज से। तो मौर्योत्तर काल में मूर्ति कला अपने चरमोत्कर्ष पर पहुंच गई थी। अब देखेंगे मौर्य काल ना काफी उस समय पर रिच रहा है, उनका आर्किटेक्चर देखेंगे वो भी काफी भव्य देखने को मिलता है, मूर्ति कला हो, चित्रकला हो, वो सब चीजें जब हम धीरे धीरे आगे पढ़ेंगे ना चित्रकला वगैरह, तब देखेंगे कि उन्होंने बहुत इन्वेस्ट किया इन चीजों पे। तो इसीलिए कहते हैं कि यहाँ पर मूर्ति कला जो अपने चरमोत्कर्ष पर पहुंच गई थी। अब जैसे उदाहरण के तौर पर उस दौरान की जो मूर्तियां हैं या क्या चीजें वहां पर मिली है, जैसे विदिशा, भरूच, ठीक है, बोध गया से जगह से, फिर मथुरा से, फिर इसके बाद खंडगिरी, उदयगिरी की जो पहाड़ियां हमने पढ़ी थी उससे, महाराष्ट्र के भज से, तो इस काल की मूर्तियां यहाँ पर इन इन जगह पे पाई जाती हैं। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि ऐसी जगहों से प्रश्न डायरेक्ट पूछे जाते हैं, कोई चीज समझना है तो पूछ लीजिएगा आप, ठीक है। अब आते हैं मेन गांधार मूर्ति कला पे। तो इसका विकास कब से कब तक हुआ? पचास ईसा पूर्व से पहले और पाँच सौ ईस्वी तक के चरणों के बीच में इसका विकास हुआ है। विकास क्रम याद रखना है, एज अ सेंटेंस आपसे पूछ लिया जाता है। भारत के उत्तरी पश्चिमी सीमा पर गांधार क्षेत्र में कला विकसित है। आप देखेंगे प्रेजेंट टाइम में जो अफगानिस्तान का थोड़ा हिस्सा है, पाकिस्तान का थोड़ा हिस्सा है, ये सिंधु नदी का जो हिस्सा है उस पूरे टेरिटरी में जो है गांधार क्षेत्र में ये मूर्ति कला का विकास हुआ, इसलिए इसका नाम गांधार मूर्ति कला रख दिया गया, ठीक है। तो अब ये कह रहे हैं कि गांधार मूर्ति कला पर बैक्ट्रिया, पार्थी और स्थानीय गांधार की परंपरा का प्रभाव दिखाई देता है। ऐसा क्यों कहा गया? मैंने कहा ना कि जैसे जो आक्रमणकारी आए या जो बाहर से यहाँ पर व्यापार करने आए, तो अपने साथ जब वो यहाँ रहने बसने लगे तो उन्होंने क्या किया कि भाई यहाँ के देवताओं को स्वीकारा तो पर अपने अनुसार। तो इन्होंने क्या किया कि यहाँ पर इनको इस तरह से वस्त्रों का पहनाना शुरू कर दिया, इनको जूते धीरे धीरे पहनाना शुरू कर दिया, जैसे उनके देवता अपोलो हुआ करते थे उस प्रकार से अपने देवता का जो रिफ्लेक्शन है वो यहाँ के बुद्ध पे जो है करना शुरू कर दिया, ताकि वो उनके साथ कनेक्ट कर सकें, है ना। तो इस तरह की चीजें यहाँ पर ये सारा प्रभाव आपको ग्रीक और ईरानी प्रभाव जो है बुद्ध की मूर्तियों पर विशेषतः देखने को मिलता है। कुषाण शासकों द्वारा इस मूर्ति कला को संरक्षित किया गया है। इस शैली का विषय मुख्य रूप से बौद्ध धर्म से जुड़ा है, ठीक है। ये जो शैली है गांधार मूर्ति कला की जो शैली है, इसका जो मुख्य रूप विषय है बौद्ध धर्म से जुड़ा है। इस कला को यूनानी बौद्ध, इंडो ग्रीक और ग्रीको रोमन कला भी कहा जाता है, तो उसको कई नामों से जाना जाता है। बौद्ध से तो जुड़ी हुई है पर पूरा प्रभाव यूनानी और इन सब ग्रीक, इंडो ग्रीक का प्रभाव इनके पहनावे पर, इनके जो है वस्त्रों पर, इनके जो है स्वरूप को दर्शाया गया है, उनके उस तरह के हेयर्स को बना दिया गया, उस तरह के कपड़ों को दर्शा दिया गया, वो इफेक्ट उसमें डाला गया है, थोड़ा विदेशी इफेक्ट इसमें डाला गया है। इस शैली में मुख्य रूप से बुद्ध और बोधिसत्व की मूर्तियों का निर्माण किया गया है। ग्रीक और रोमन देवताओं पर आधारित है ये मूर्तियां अपोलो की मूर्तियों से मिलती जुलती हैं, जो उनके देवता थे अपोलो उनसे मिलती जुलती है। जैसे उनके हेयर्स को यहाँ पर इस तरह से बनाया गया है, इनकी आधी खुली आंखों को दर्शाया गया है, कुछ उनका टेक्सचर डाल दिया गया, कुछ जो इंडियन है उसको तो दिखाया गया है। प्रारंभ में क्या होता था, मूर्ति कला में धूसर, हल्का नीला, धूसर ये बलुआ पत्थर का प्रयोग किया जाता था। बाद की मूर्तियों में बनाने में मिट्टी और प्लास्टर का प्रयोग किया जाने लगा, तो प्लास्टर से भी मूर्तियां बनती थी। और इन मूर्तियों में बुद्ध के मानव स्वरूप और शरीर के यथार्थ जो है चित्रण पर विशेष बल दिया। ऐसा क्यों है, आप देखेंगे यहाँ पर कुषाण शासकों ने इन इस कला को जो है यहाँ पर माना और मानव स्वरूप यानी कि इनके जो है मानवीय ये जो मूर्ति कला यानी कि जो हमने पढ़ा था ना उसमें जो टर्म था तो इसमें मानवकार स्वरूप का, का जो है इसमें इम्पोर्टेंस दिखाया, यानी कि मूर्ति को जो है नवाजा गया, मूर्ति की प्रार्थना की गई, पूजा की गई। हीनयान और महायान पढ़ा था, तो बताइएगा हीनयान और महायान में क्या डिफरेंस होता है, किसमें मानव स्वरूप में बुद्ध को पूजा गया है। तो इन मूर्तियों में बुद्ध के मानव स्वरूप शरीर के यथार्थ चित्रण पर, उनकी रियलिटी पर विशेष ध्यान दिया गया, उस पर ज्यादा बल दिया गया, उसको दर्शाया गया है। बुद्ध की वेशभूषा कैसी है, यूनानी है, और जो प्रभाव मंडल है वो सादा और अलंकरण है। यहाँ पर आप देखेंगे जो आभा मंडल होता है इनके पीछे, ये सादा है, मतलब ये काफी खूबसूरत तरीके से बनाया गया होगा, पिक्चर में शायद इतना ही है। और इनके वस्त्रों को किस प्रकार से यहाँ देखिए सिलवटों के साथ इनको धारण, आधा धारण कराया गया है। तो ये प्रभाव क्या है उनका, यूनानी प्रभाव उनकी वेशभूषा पे देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें यहाँ पर कह रहे हैं, तो ये ध्यान रखना है कि किस में इस तरह की मूर्ति मिली है, किस समय काल की बात कर रहा है, कहाँ से खुदाई में क्या चीज मिली है, किससे वो संबंधित है, किन चीजों से निर्मित की गई है। और मेंस में तो आपको इस तरह से लिखना ही है, उनकी वेशभूषा जो यूनानी है, ये मेंस में मैंने क्वेश्चन जो है आपको पढ़ाना है एक एक की कैसे उनकी वेशभूषा और उस पर जो यूनानी प्रभाव देखता है उसका क्या संदर्भ है या उसके पीछे की क्या राय है, बातचीत है, उसको जब हम मेंस के जो क्वेश्चन आंसर जल्दी ही मई के मिड में अगर हम डिस्कस करेंगे तो देखेंगे उसमें, ठीक है। तो ये सब चीजें हमें रिवीजन से बार बार बच्चों होगा, एक बार में कुछ नहीं होगा, रिवीजन करते रहिए, रटने की कोशिश और याद करने की कोशिश मत करिए, बस रिवीजन पे ध्यान रखिए। इसके बाद हमारा ये बैच मैंने बताया था फिफ्थ बैच स्टार्ट होने वाला है ग्यारह मई से। अभी तक मूड नहीं बनाया है तो मूड बना लीजिए और मेरा कोड इस्तेमाल करके आप इस फीस को मात्र अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में प्राप्त कर सकेंगे। डेली शाम को छः बजे हमारी लाइव क्लासेस होती हैं, ज्वाइन करिए, फाउंडेशन कोर्स है ये, live one to one contact करने का, कनेक्ट करने का मौका मिलेगा टीचर्स के साथ आपको। और इसके साथ यहाँ पर फिलहाल आज के लेक्चर को मैं समाप्त करती हूँ। मेरा टेलीग्राम चैनल मैं फिर से बता देती हूँ, Shilpi Verma 22 है। इसे बार बार बताने का कारण ये है क्योंकि इस पे आपको मेरे पीडीएफ मिल जाएंगे, सारी चीज़ें अवेलेबल होंगी, कोई चीज़ नहीं आती तो उसके अंतर्गत मैंने एक ग्रुप डिस्कशन बनाया है जिसमें बच्चे डिस्कस करते हैं, अपनी क्वेरीज को शेयर करते हैं, क्वेश्चन आंसर राइटिंग करते हैं। तो आइए वहाँ पर मिलते हैं जल्द ही, जल्द मिलेंगे एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.